एक तो ये यहाँ पे मिस्टेक की गई है कि मकान मालिक चाहे ध्यान नहीं देते हैं या फिर छत ढालने के टाइम में हमारे पास प्लानिंग नहीं होती है तो हम रेन वाटर का पाइप निकालते हैं अपने छत में से तो छज्जे के ऊपर से। तो बहुत जगह जैसे आप यहाँ वीडियो में देख रहे हैं कि उसकी छत छत को कैसे यहाँ बुरी तरीके से काट दिया गया है। यहाँ देख रहे हैं आपकी बड़ा बड़ा करीब छः बाई छः का यहाँ पे होल मार दिया गया है हिल्टी चलाकर। एक तो हिल्टी आप चला रहे हैं, पूरे छत को कमज़ोर कर रहे हैं, ऊपर से जो छत का सरिया कनेक्शन हो रहा है एक दूसरे में, अब सरिया को यहाँ पे काट दिया गया है। और दोस्तों यही मिस्टेक यहाँ नहीं कही, नहीं की गई है। सरिया काट के फिर उसको ये छः महीना हो गया, ऐसे ही एक साल आप ऐसे ही छोड़ देते हैं, उसी टाइम हाथों हाथ उसका सरिया को आप चाहते तो लैपिंग देके उसे जोड़कर और फिर उसको वहाँ पे कंक्रीटिंग करके पैक कर देते हैं। अब ये बारिश में आपका सरिया में जंग लग रहा है, जिससे हमारा और भी अंदर का जो है मॉइस्चर जाके पूरे छत के सरिये में जंग लगेगा और हमारा छत कमज़ोर हो जाएगा। तो ये इसका क्या सोल्यूशन है दोस्तों, ये बहुत मिस्टेक मैंने देखा है और बहुत जगह बिल्डिंग में ऐसा किया जाता है। तो जो भी आप स्टेक लाइन उतारते हैं तो या तो पहले आप छत में प्लानिंग करके जहाँ जहाँ से उतरना है, जब भी आपका घर बने तो वहाँ बीम में अगर वहाँ आ रहा है तो बीम में वहाँ छोटा आप छः अगर चार इंच का पाइप आपको उतारना है तो चार इंच का टुकड़ा आप एक फीट का या छः इंच का लेकर और छत कास्टिंग के ढलाई के टाइम में आपको वहाँ पे छोड़ देना है। और बाद में जब छत ढल जाएगा तो फिर बाद में जब आपको रेन वाटर का पाइप या जो भी पाइप आपको वहाँ से स्टेक लाइन उतारना है, उस छः पीस इंच का जो टुकड़ा है आप उसे हटा के अपना पूरा एक पाइप डाल सकते हैं, नीचे उतार सकते हैं। तो ये तो हो गया कि स्लीव आपको छत के ढलाई के टाइम में छोड़ देना है, चाहे जहाँ से भी छज्जे के पास आ रहा है तो छज्जा जब ढलाई करे तो वहाँ पे एक स्लीव आपको यानी टुकड़ा पाइप का लगा के छोड़ देना है, जैसे यहाँ दिखाया गया है वीडियो में। और अगर आपका बीम में आ रहा है, कॉलम के पास आ रहा है, तो बहुत लोग क्या होता है कि कॉलम जब कास्ट करवाते हैं तो कॉलम के बीचों बीच तीन इंच का पाइप का एक लाइन उतार देते हैं और नीचे से आके जहाँ पे फर्श होता है वहाँ से मोड़ के उसके ढलान को उतार दिया जाता है। दूसरी चीज़ ये होता है कि जैसे आप यहाँ देख रहे हैं वीडियो में दिखाया गया है कि अगर आप बाहर नौ इंच का दीवार बना रहे हैं, आप चार इंच का वहाँ पे दीवार बनाएं और चार इंच का जो ईंट का गैप रह जाता है वहाँ से आप जगह को छोड़ कर चलें और बाद में फिर वहीं से आपका जो चार इंच या तीन इंच का जो भी पाइप आपको नीचे उतारना है स्टेक लाइन, वो वहाँ से आप नीचे उतार सकते हैं। इससे क्या होगा कि वो दीवार से बाहर भी नहीं निकलेगा, आपको देखने में भी बुरा नहीं लगेगा और दूसरी बात जब आप प्लास्टर इसको आप प्लास्टर करके उसमें आसानी से छुपा सकते हैं। तो दोस्तों आप बिल्कुल भी ये गलती अपने घर में ना करें, इससे हमारा घर बिल्कुल कमज़ोर हो जाएगा और हमारे पैसे की भी काफ़ी बर्बादी होगी।